नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shyam class study में। साथियों, आज के इस वीडियो में उत्तर प्रदेश पुलिस परीक्षा 2023 में पूछे जाने वाले उत्तर प्रदेश जीके के टॉप 25 महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर के आया हूं। मैं बता दूं आपको कि मैं अपने चैनल पर आपको उत्तर प्रदेश जीके चैप्टर वाइज करा रहा हूं और हमारा चैप्टर चल रहा है उत्तर प्रदेश का इतिहास। इसके पार्ट पार्ट में अपलोड कर चुका हूं। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखे हैं तो पांचों पार्ट आपको playlist मिल जाएंगे, वहां से जा कर के आप एक एक करके सभी प्रैक्टिस सेट लगा सकते हो और अपनी तैयारी चेक कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश के इतिहास से जितने भी प्रश्न बनने वाले हैं और जो भी प्रश्न यूपी पुलिस परीक्षा 2023 में पूछे जा सकते हैं वो सारे प्रश्न आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। तो प्रैक्टिस सेट पसंद आता है तो वीडियो को आप लाइक कर देना, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को आप अपने सभी दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कर देना, जिससे वो भी लोग इस वीडियो को देखें और उन्हें भी पता चल जाए कि उत्तर प्रदेश के इतिहास के वो कौन-कौन से प्रश्न हैं जो आने वाले समय में उनकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए शुरू करते हैं आज का अपना उत्तर प्रदेश का इतिहास का पार्ट छः। तो क्वेश्चन है आपके सामने 125 क्वेश्चन तो मैं आपको करा चुका हूं, तो 126 क्वेश्चन से आपका शुरू होता है। तो सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर चुनिए। तो एक तरफ दिए गए स्थान और एक तरफ दिए गए स्मारक, तो ये आपको मिलाना है कि कौन से स्थान पर कौन सा स्मारक है। तो इसमें तो आपको जानते ही होंगे कि सारनाथ में कौन सा स्मारक है। तो सारनाथ में है धमेक स्तूप, कौन सा है? तो तीसरा का हो जाएगा पहला। कौशाम्बी में कौन सा है? तो कौशाम्बी में है शहीद महेत, कौन सा? शहीद महेत, ये कौशाम्बी में है, तो ये हो जाएगा, सॉरी कौशाम्बी में शहीद महेत नहीं, ये शहीद महेत तो आपका है कहाँ पर है? ये है श्रावस्ती में। कौन सा? शहीद महेत श्रावस्ती में है, तो डी का हो जाएगा चौथा। सारनाथ में कौन सा धमेक स्तूप था? तो तीसरा का सी का हो जाएगा पहला। कौशाम्बी में घोषित राम मठ, कौन सा? घोषित राम मठ है कौशाम्बी में, तो ए का हो जाएगा दूसरा। कुशीनगर में रानावार स्तूप, तो इसका हो जाएगा तीसरा। तो दो तीन एक चार जौन से विकल्प में होंगे वही इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दो तीन एक चार, तो ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अशोक द्वारा उत्तर प्रदेश के बौद्ध तीर्थ स्थानों की यात्रा का सही क्रम बताइएगा। तो चलिए बताते हैं कि अशोक के द्वारा बौद्ध तीर्थ स्थानों की यात्रा का सही क्रम। तो सबसे पहले वो कुशीनगर गया था, उसके बाद लुम्बिनी, लुम्बिनी के बाद सारनाथ, सारनाथ के बाद श्रावस्ती, यानी ए बी सी डी ये इसका क्रम है। तो ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला है आपके सामने कि राजवंश जो कन्नौज पर आधिपत्य स्थापित करने में त्रिकोणीय संघर्ष में उलझे हुए थे वे थे। तो कौन कौन से उलझे थे ये आपको बताना है। तो ये उलझे थे पाल वंश, गुर्जर और राष्ट्रकूट वंश, यानी B C D option number तीसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। महोदया किसका पुराना नाम है? तो किसका पुराना नाम है महोदया? तो ये है कन्नौज का। किसका? कन्नौज का पुराना नाम है महोदया। तो तीसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आपके सामने कि प्रयाग प्रशस्ति किसके सैन्य अभियानों के बारे में जानकारी देता है? तो किसके सैन्य अभियानों के बारे में देता है प्रयाग प्रशस्ति? तो ये देता है समुद्रगुप्त के। ऑप्शन नंबर दूसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। जेजाक भुक्ति किसका प्राचीन नाम था? तो किसका प्राचीन नाम था जेजाक भुक्ति? तो ये बुंदेलखंड का प्राचीन नाम था। तो दूसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। आला उदल किससे संबंधित थे? तो कहाँ के थे आला उदल, ये आपको बताना है। तो इनका संबंध था महोबा से। तो तीसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि गोविंद चंद्र गढ़वाल की रानी कुमार देवी ने धर्म चक्र जिन विहार कहाँ बनवाया था? तो कहाँ पर बनवाया था ये आपको बताना है। तो ये बनवाया था सारनाथ में। तो चौथा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने कि टोपरा तथा मेरठ से दो स्तंभ लेख दिल्ली कौन लाया था? तो कौन लाया था ये आपको बताना है। तो ये दिल्ली लाया था फिरोज शाह तुगलक। तो दूसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि जौनपुर नगर किसकी स्मृति में स्थापित किया गया था? तो किसकी स्मृति में जौनपुर नगर को बसाया गया था? तो ये बताया गया था मोहम्मद बिन तुगलक की स्मृति में। तो दूसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने किस मुगल बादशाह के विरुद्ध जौनपुर से फतवा जारी हुआ था? तो कौन से मुगल बादशाह के विरुद्ध में जौनपुर से फतवा जारी हुआ था? तो ये हुआ था अकबर के विरोध में। किसके? अकबर के विरोध में। तो दूसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि जहांगीरी महल उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? तो कौन से जनपद में है जहांगीरी महल? तो ये है उत्तर प्रदेश के आगरा जनपद में। तो पहला इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि अकबर द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह है? तो कौन सी इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह है? तो ये है पंचमहल का नक्शा। तो पहला इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है आपके सामने कि निम्न कथनों पर विचार कीजिएगा। तो कथन है कि अकबर ने 1602 में फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाज़ा बनवाया था। कारण कि यह दरवाज़ा अकबर ने अपने पुत्र जहांगीर के जन्म की खुशी में बनवाया था। तो ये जहांगीर के जन्म की खुशी में नहीं, ये गुजरात विजय के उपलक्ष्य में बुलंद दरवाज़ा का निर्माण करवाया गया था। तो कथन ए सही है और कारण आर गलत है। कौन से विकल्प में है? तो ए सही है परंतु आर गलत है। तो ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने, किन मुगल बादशाहों का मकबरा उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो किस किस का मकबरा उत्तर प्रदेश में है? तो अकबर और शाहजहां का मकबरा उत्तर प्रदेश में है। तो चौथा इसका राइट आंसर हो जाएगा दो और तीन। अगला प्रश्न है आपके सामने कि बनारस एवं इलाहाबाद में तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति के लिए किसने मुगल बादशाह के सामने बनारस के पंडिता का नेतृत्व किया था? तो किसने किया था ये नेतृत्व? तो ये नेतृत्व किया था कविंद्राचार्य ने। तो तीसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि हिंदू तथा ईरानी वास्तुकला का सर्वप्रथम समन्वय हमें उत्तर प्रदेश की किस इमारत में देखने को मिलता है? तो कौन सी इमारत मिलता है? तो ये मिलता है ताजमहल में। तो पहला इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब सूची एक का सूची दो से मिलान करना है। तो एक तरफ दी गई सूची तो बताना दो कोई कौन सा व्यक्ति और वो कहाँ से संबंधित है, तो ये आपको बताना है। तो झांसी से को संबंधित है? तो झांसी से है रानी लक्ष्मीबाई, तो ए का हो जाएगा चौथा। लखनऊ से कौन है? तो लखनऊ से बेगम हजरत महल, तो इसका हो जाएगा तीसरा। कानपुर से कौन है? तो कानपुर से है अलीमुल्ला खां, तो दूसरा इसका हो जाएगा। और फैजाबाद से मौलवी अहमद शाह, तो इसका हो जाएगा पहला। तो चार तीन दो एक जौन से विकल्प में होंगे वही इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चार तीन दो एक, तो ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि वाराणसी में प्रथम संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो किसने की थी वाराणसी में प्रथम संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना? तो ये की थी जोनाथन डंकन ने। तो पहला इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किसने किया था? तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किया था लॉर्ड हार्डिंग ने। तो तीसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है आपके सामने कि वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस से 1950 तक उत्तर प्रदेश को किस नाम से जाना जाता था? तो कौन से नाम से जाना जाता था? तो ये जाना जाता था यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से। तो पहला इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि अवध को जब ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया गया तब अवध में कितने ज़िले थे? तो उस समय अवध में टोटल बारह ज़िले थे जब अवध को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया गया था। तो दूसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। यूनाइटेड प्रोविंस का मुख्यालय आगरा से इलाहाबाद कब स्थानांतरित किया गया? तो ये स्थानांतरित किया गया था अठारह सौ अंठावन में। तो चौथा इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगरा व अवध को कब संयुक्त प्रांत बना दिया गया? तो कब बना दिया गया था? तो ये बना दिया गया था अठारह सौ सतहत्तर में। तो तीसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। और लास्ट प्रश्न है आज के इस प्रैक्टिस सेट का कि उत्तर प्रदेश में विधान परिषद का गठन कब किया गया? तो उत्तर प्रदेश में विधान परिषद का गठन किया गया था 1921 में। तो दूसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथियों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लाइक कर देना। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो तथा नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।